हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग N C E R T chapter three का सॉल्व example सॉल्व करेंगे। वैसे तो बुक में सॉल्व ही है, लेकिन फिर भी हम लोग इसको सॉल्व करेंगे ताकि एक नया अप्रोच सीख सकें और आसानी से हम क्वेश्चन बना सकें। तो क्वेश्चन 3.1 क्या है? A rain is falling vertically with a speed 35 metre per second. तो बारिश जो है वो नीचे गिर रही है, ये हमारा होगा velocity of rain with respect to ground, कितना है? 35 मीटर पर सेकेंड। और हमारा विंड का जो स्पीड है हमारा वो किधर है, कितना है? 12 metre per second east to west. तो आपको पता है कि ये हमारा होता है नॉर्थ साउथ ईस्ट और ये वेस्ट। तो हवा जो है वो ईस्ट टू वेस्ट जा रही है। तो velocity of wind with respect to ground, ज़मीन के रिस्पेक्ट जो दिया रहा है वो सब ज़मीन के रिस्पेक्ट में, ग्राउंड के रिस्पेक्ट में होता है। ये कितना दे रखा है? 12 मीटर पर सेकेंड। तो ये दो वेक्टर है, तो दोनों वेक्टर का रिजल्टेंट कहाँ से पास करेगा? बीचों बीच, यही हमारा रिजल्टेंट हो जाएगा। यही हमारा होगा वी रिजल्टेंट, ये हमारा आ गया वी रिजल्टेंट, रिजल्टेंट वेलोसिटी। तो वी रिजल्टेंट इधर गिर रहा है, तो बारिश से बचने के लिए छाता किधर लगाएगा? यदि आज बच्चा या आदमी रुका हुआ बस स्टॉप पे, तो छाता इस डायरेक्शन में लगाएगा, ये इसी डायरेक्शन में, ताकि रेन से बचा जा सके। तो वर्टिकल के साथ कितना एंगल लगा, लगाते हुए छाता बचाएगा? थीटा एंगल। तो अब यहाँ पे बताओ, तो यहाँ पे टेन थीटा, टेन थीटा हमारा क्या हो जाएगा? टेन थीटा क्या होगा हमारा? परपेंडिकुलर बाय बेस। तो परपेंडिकुलर हमारा यहाँ पे क्या है? 12, ये 12 वाला वेलोसिटी ये है, 12 बाय बेस हमारा ये वर्टिकल, वर्टिकल की वेलोसिटी कितना है? 35। तो ये अप्रोक्सीमेटली आ जाएगा zero point three one four, zero point three four three, sorry zero point three four three. तो इतना छोटा एंगल आपको एग्जाम में आएगा नहीं, यदि आएगा भी तो वैल्यू दिया रहेगा। तो थीटा हमारा यहाँ पे आ जाएगा 19 डिग्री के आसपास। ये एंगल हमारा कितना आ गया? 19 डिग्री विद वर्टिकल। तो बहुत ही सिंपल था ये। और छाता रहेगा किधर? ईस्ट की तरफ, मतलब वर्टिकल से ईस्ट की तरफ ये छाता रहेगा। फिर नेक्स्ट हमारा है 3.2, find the magnitude and direction of resultant of two vectors A and B in terms of their magnitude and angle theta. तो आपको पता है कि दो वेक्टर का जो रिजल्टेंट हमारा होता था वो क्या होता था? Under root A square plus B square plus two A B cos theta. यहाँ पे ए हो गए ये वेक्टर का मैग्नीट्यूड और बी हो गए हमारा ये वेक्टर का मैग्नीट्यूड, और वेक्टर सम करते थे तो बी के टेल को ए के हेड पे रखते थे और ये हमारा रिजल्टेंट होता था, resultant equals to Vector A plus vector B, और इस रिजल्टेंट का ये मैग्नीट्यूड था, और ये एंगल क्या था हमारा, ये थीटा एंगल था, और ये हमारा डायरेक्शन ऑफ रिजल्टेंट अल्फा था। तो टेन अल्फा क्या होता था बच्चों, याद करो फार्मूला, टेन अल्फा क्या हमारा होता था, B sine theta upon A plus B cos theta. तो अल्फा इक्वल्स टू हमारा हो गया tan inverse B sine theta upon A plus B cos theta. This is direction of resultant, this is magnitude of resultant, and vector sum resultant हमारा क्या होगा, vector A plus vector B. देखो बच्चों, ये क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले आपको थोड़ा सा डायरेक्शन सीखना है। डायरेक्शन क्या सीखना है तो गौर से देखिए, ये नॉर्थ है, साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है। तो यदि कोई वेक्टर हमारा ए है, ये एंगल थीटा है, तो थीटा हमारा क्या हो जाएगा, ये थीटा हमारा एंगल हो जाएगा नॉर्थ ऑफ ईस्ट। इसका मतलब क्या हो गया, एरो जो है वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, एरो जो हमारा है वो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में जा रहा है, और ऑफ मतलब क्या, ईस्ट के साथ कितना एंगल बना रहा है, थर्टी थीटा। यदि कोई वेक्टर बी है ये और ये एंगल है थीटा वन, तो ये थीटा एंगल वन एंगल क्या बताता है, ये एरो किधर जा रहा है, नॉर्थ वेस्ट में, नॉर्थ एंगल किसके साथ बना रहा है, वेस्ट के साथ, तो नॉर्थ ऑफ वेस्ट एंगल, ये नॉर्थ ऑफ वेस्ट एंगल है। उसी तरीके से ये एंगल दिया रहेगा तो एरो किधर जा रहा है, साउथ के डायरेक्शन में, तो साउथ के डायरेक्शन में जा रहा है एंगल, सॉरी एरो, और एंगल किसके साथ बन रहा है, वेस्ट, तो ये एंगल क्या हमारा हो जाएगा, theta with south of west. उसी तरीके से यदि ये एंगल दिया रहेगा, ये एंगल, तो ये एरो किधर जा रहा है, इस डायरेक्शन में, ईस्ट के डायरेक्शन में, साउथ ईस्ट डायरेक्शन में, तो ये हमारा कहलाएगा थीटा एंगल, क्या कहलाएगा ये theta angle east of south. तो ईस्ट और साउथ बताएगा साउथ ईस्ट डायरेक्शन में है, ये जो एंगल है वो बताएगा कि किसके साथ ये एंगल है, तो साउथ के साथ। उसी तरीके से जैसे ये हमारा साउथ वेस्ट डायरेक्शन है और ये एंगल किसके साथ है हमारा, वेस्ट के साथ, तो ऑफ वेस्ट की है। जैसे ये देखो ये नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन है, लेकिन एंगल किसके साथ है हमारा, वेस्ट के साथ, तो नॉर्थ ऑफ वेस्ट। जिसके साथ एंगल होगा ना उसके साथ ऑफ लगा के वो डायरेक्शन दे देना है। जैसे ये एंगल ईस्ट के साथ है लेकिन ये एरो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में है, तो क्या लिखेंगे इसको, नॉर्थ ऑफ ईस्ट, क्योंकि एंगल ईस्ट के साथ बन रहा है। तो ये आपको एक छोटा सा मैंने तेज़ी से आपको बता दिया कहानी, नॉर्थ ईस्ट नॉर्थ वेस्ट क्या होता है, और जिसके साथ एंगल होगा उसके साथ ऑफ लगा दोगे। तो अब ये देखो कैसे बनाते हैं इस क्वेश्चन को, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। आप डायरेक्शन से भी बना सकते हो, वेक्टर से, मेथड से भी बना सकते हो। तो क्या है, एक मोटर बोट है, वो नॉर्थ की ओर जा रहा है कितने एंगल के, कितने वेलोसिटी के साथ, 25 किलोमीटर पर आवर। तो चलो पहले नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट बना लेता हूँ मैं। ये आ गया नॉर्थ, ये आ गया साउथ, ये आ गया ईस्ट, ये आ गया वेस्ट। तो एक मोटर बोट जो है वो जा रहा है किधर, नॉर्थ की ओर। एक तो ओरिजिन को मान लो, ओरिजिन से ही चलो हर जगह, ये जा रहा है नॉर्थ की ओर। तो वेलोसिटी ऑफ बोट कितना दे रखा है हमारा, 25 किलोमीटर पर आवर। और पानी का जो करंट है ओरिजिन के रिस्पेक्ट में किधर जा रहा है, 10 kilometre per hour in direction of 60 degree east of south. तो साउथ ईस्ट ये है, तो ऑफ साउथ, ऑफ साउथ मतलब क्या, साउथ के साथ है। तो साउथ के साथ कितना डिग्री एंगल, 60 डिग्री एंगल बनाते हुए कौन जा रहा है, वाटर। ये हमारा हो गया वेलोसिटी ऑफ वाटर। तो कह रहा है कि find resultant velocity of boat. तो रिजल्टेंट वेलोसिटी ऑफ बोट कह रहा है, अब दो वेक्टर है, एक वेक्टर ये दूसरा वेक्टर ये, तो रिजल्टेंट हमारा कहाँ से पास करेगा, रिजल्टेंट हमारा यही हो जाएगा वी रिजल्टेंट। तो वी रिजल्टेंट हमारा क्या हो जाएगा, under root V B square plus V W square plus two V B V W cos. कौन सा एंगल लेंगे हम लोग यहाँ पे, कौन सा एंगल लेंगे, ये एंगल, ये एंगल थीटा लेंगे, ये एंगल थीटा लेंगे। टेल टू टेल वेक्टर का एंगल लेते हैं थीटा। तो अब ये थीटा निकालना पड़ेगा हमें, और ये थीटा हमारा कितना होगा देखते हैं। देखिए ये 60 है और ये टोटल 180 है, टोटल 180 है, इसका मतलब ये कितना हो जाएगा हमारा 180 माइनस सिक्सटी, 120 डिग्री। तो यहाँ पे कॉस 120 डिग्री देंगे। और वाटर का वेलोसिटी कितना है, 10 किलोमीटर पर आवर, तो 10 रखा। यहाँ पे वैल्यू डालो सारा, तो कितना हो जाएगा, V B, velocity of boat कितना है 25 का स्क्वायर, वेलोसिटी ऑफ वाटर कितना है 10 का square plus two into twenty five into ten, और कॉस 120 कितना होता है माइनस वन बाई टू। आप इसको सॉल्व करो, आपका आ जाएगा 22 किलोमीटर पर आवर स्पीड आ जाएगा। <coughs> तो रिजल्टेंट वेलोसिटी आ गया हमारा 22 kilometre per hour. Resultant velocity हमारा आ गए 22 किलोमीटर पर आवर। अब हमारा क्या पूछ रहा है, डायरेक्शन। तो डायरेक्शन पूछ रहा है, तो डायरेक्शन आप निकाल सकते हैं यहाँ पे, क्योंकि दो वेक्टर के बीच एंगल 120 डिग्री है, तो डायरेक्शन क्या हो जाएगा, tan alpha, alpha, tan alpha हमारा क्या हो जाएगा, बी साइन थीटा। इन दोनों में से किसी एक को बी मान लो, बी को मैंने मान लिया टेन, क्या हो जाएगा हमारा टेन साइन थीटा या B sine theta by A plus B cos theta. तो एक्चुअली यहाँ पे डायरेक्शन पूछा नहीं है, आप डायरेक्शन निकाल सकते हो B sine theta by A plus B cos theta. वहाँ पे थीटा होना चाहिए दो वेक्टर के बीच का एंगल, जो यहाँ पे 120 डिग्री है। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लोगे। फिर 4.3 हमारा क्वेश्चन क्या है, कि एक पोजीशन दे रखा है, किसी का पोजीशन दे रखा है, आर इक्वल्स टू एरो है। वैसे एन सी ई आर टी में जो भी बोल्ड लेटर में लिखा जा रहा हो आप समझ लोगे ये वेक्टर क्वांटिटी है। लेफ्ट में जो भी बोल्ड में है वेक्टर क्वांटिटी है। तो मैं मान लेता हूँ आर, आर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, three T I plus two point zero है ना, तो वो सिग्निफिकेंट में दे रखा है, आप सीधे भी मान लो two T square J plus five K. तो कह रहा है यहाँ पे टी टाइम है और सारे यूनिट मीटर में है, तो वेलोसिटी पूछ रहा है, एक्सेलरेशन पूछ रहा है। तो वेलोसिटी हमारा क्या हो जाएगा, D R by D T. तो डिफ्रेंशिएट करो यहाँ पे, तो D by D T of R कितना है हमारा, थ्री टी आई, अलग अलग करके तोड़ दो सबको, D by D T of two T square J plus D by D T of five K. तो थ्री यहाँ पे कांस्टेंट है, थ्री बाहर निकालो, डी डायरेक्शन भी निकाल दो बाहर, थ्री आई बाहर निकला, D by D T of T plus two J बाहर निकालो, D by D T of T square plus अकेला फाइव है ये, तो फाइव कांस्टेंट, डायरेक्शन भी फिक्स, तो कांस्टेंट टर्म का डिफ्रेंसिएशन जीरो। तो ये कितना आ जाएगा, three I D T by D T कितना हो जाएगा, वन, ये three I D T by D T one plus two J T square का क्या आ जाएगा, टू टी। तो वेलोसिटी हमारा क्या आ गया बच्चों, वेलोसिटी आ गया three I plus two two जा फोर टी जे, ये वेलोसिटी आ गया हमारा। अब एक्सेलरेशन पूछ रहा है, तो एक्सेलरेशन हमारा क्या होता है बच्चों, D V by D T. Differentiate करो तो D by D T of velocity कितना है, three I plus four T J, अकेले अकेले खोल दो इसको, तो D by D T of three I plus D by D T of four T J. यहाँ पे देखो थ्री है हमारा अकेले, थ्री कांस्टेंट है, डिफ्रेंसिएशन जीरो, साथ में आई डायरेक्शन है, तो इसका डिफ्रेंसिएशन क्या होगा, जीरो प्लस फोर बाहर निकालो, D T by D T J, तो कितना हो जाएगा four D T by D T one, तो फोर जे। तो एक्सेलरेशन हमारा कितना आ गया बच्चों, फोर जे। तो वेलोसिटी भी आ गया और एक्सेलरेशन भी आ गया हमारा। तो हमारा यहाँ पे वेलोसिटी भी आ गया और एक्सेलरेशन भी आ गया। अब टाइम रख दो, वेलोसिटी और एक्सेलरेशन निकाल लो। अब यहाँ पे आ रहा है बी पार्ट में, if T equals to one second then velocity हमारा कितना है बच्चों, वेलोसिटी है three I plus four T J, three I plus four T J. T one second रखो तो वेलोसिटी क्या होगा, three I plus four into one J, कितना आ जाएगा, three I plus four J. Velocity आ गया। मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी क्या हो जाएगा, under root coefficient of I का स्क्वायर, थ्री का square plus coefficient of J का स्क्वायर, तो फोर का स्क्वायर, ये कितना हो जाएगा, नाइन प्लस सोलह, कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, मतलब क्या five metre per second velocity आ गया। और एक्सेलरेशन तो हमारा कितना है, एक्सेलरेशन हमारा है four J, independent of time, time पे डिपेंड ही नहीं किया, फोर जे, फोर कांस्टेंट और डायरेक्शन तो है ही इसका, ये क्या आ जाएगा इंडिपेंडेंट ऑफ टाइम। तो जब टाइम से इंडिपेंडेंट आ गया तो एक्सेलरेशन हमारा क्या हो गया फोर जे कांस्टेंट हो गया। और जब भी एक्सेलरेशन कांस्टेंट है तो इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड हो जाएगा हमारा, v equal to U plus A T S equal to U T plus half A T square, V square minus U square equal to two S. इन सब टाइप के क्वेश्चन हमारे, इन सब टाइप के इक्वेशन हमारे यहाँ पे वैलिड हो जाएगा। अब नेक्स्ट हमारा है बच्चों थ्री पॉइंट फाइव। तो थ्री पॉइंट फाइव क्वेश्चन हम लोग अब करने वाले हैं। तो थ्री पॉइंट फाइव क्वेश्चन क्या है हमारा कि एक पार्टिकल जो है हमारा वो ओरिजिन से चलना शुरू किया और उसका जो वेलोसिटी है हमारा वो फाइव मीटर पर सेकेंड है। यहाँ पे वेलोसिटी कितना दे रखा है हमारा फाइव मीटर पर सेकेंड और आई है साथ में, डायरेक्शन दे रखा है और एक्स वाई प्लेन में मूव कर रहा है ये। Under action of force, force के कारण जो कांस्टेंट एक्सेलरेशन पैदा हुआ है, ए हमारा क्या है three I plus two J metre per second है। तो कह रहा है कि बताओ वाई कोऑर्डिनेट ऑफ पार्टिकल बताओ जब इसका एक्स कोऑर्डिनेट एटी फोर हो जाए। आप इसमें कुछ नहीं करना है, think along X axis and think along Y axis, सोचो सोचो एक्स एक्सिस के अलोंग एंड वाई एक्सिस के अलोंग। तो initial velocity along X axis, तो यू एक्स हमारा कितना है हमारा जो दे रखा है five metre per second. Acceleration along X axis कितना है, coefficient of I three metre per second square. तो यू एक्स है, ए एक्स हमारा क्या है कांस्टेंट, तो वी एक्स इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा, इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड होगा, U X plus A X T. दूसरा एक्स इक्वल टू हमारा क्या हो जाएगा U X T plus A X T square by two. और तीसरा क्या हो जाएगा, तीसरा equation of motion V X square minus U X square equal to two A X into X. ये थिंक अलोंग एक्स एक्सिस। अब थिंक अलोंग वाई एक्सिस, तो initial velocity along Y axis दे ही नहीं रखा, सिर्फ फाइव आई है, जे तो है नहीं, तो ये होगा zero. Acceleration along Y axis कितना दे रखा है two metre per second square, ये तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन आ गया ना, इसका मतलब यहाँ पे भी इक्वेशन ऑफ मोशन वैलिड होगा, V Y equal to U Y plus A Y T, U Y तो जीरो है तो सिर्फ और सिर्फ हमारे यहाँ पे ए वाई टी हो जाएगा। दूसरा Y equal to U Y T plus half A Y T square by two, U Y तो जीरो है, यहाँ पे सीधे क्या हो जाएगा A Y T square by two. और तीसरा हमारा हो जाएगा V Y square minus U Y square, तो यू वाई जीरो है तो लो ही नहीं, वी वाई स्क्वायर का जाएगा two A Y into Y. तो ये think along X axis and think along Y axis आपने सोच लिया।
तो कह रहा है कि पार्टिकल का वाई कोऑर्डिनेट क्या होगा जब उसका एक्स कोऑर्डिनेट 84 मीटर है। तो एक्स के जगह पे आप 84 डालो। एक्स हमारा क्या है बच्चों, U X T plus A X T square by two. X हमारा हो गया 84 equal to you x कितना है बच्चों, फाइव, तो five T plus A x कितना हमारा है थ्री, तो three T square by two. ये हमारा क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गया। अब सॉल्व करोगे तो इसको एल सी एम टू लोगे तो चार दूनी आठ, आठ दूना सोलह, one sixty eight equals to ten T plus three T square. मतलब क्या, three T square plus ten T minus one sixty eight equals to zero. तो यहाँ से आप जो है क्वाड्रेटिक इक्वेशन आ गया। तो यहाँ पे आप क्या करोगे, टी का वैल्यू निकालोगे। तो यहाँ पे जो टी का वैल्यू आया आपका वो आ जाएगा सिक्स सेकेंड। तो टी का वैल्यू सॉल्व करोगे तो सिक्स सेकेंड आ जाएगा। वैल्यू यहाँ पे पुट करके भी देख सकते हो, जीरो के बराबर हो जाएगा। टी आ गया सिक्स सेकेंड। तो एक्स हमारा क्या है बच्चों, एक्स आ गया हमारा चौरासी एटी फोर मीटर, तो टी आ गया सिक्स सेकेंड, सिक्स सेकेंड में एटी फोर मीटर टाइम आ गया। यही टाइम आप यहाँ पे पुट कर दो तो वाई, वाई हमारा क्या है, A Y T square by two. तो ए वाई हमारा कितना है बच्चों, एक्सेलरेशन अलॉन्ग वाई एक्सिस कितना दे रखा है टू, तो two by two into T square कितना है सिक्स का स्क्वायर, टू से टू कट गया, वाई हमारा कितना हो गया थर्टी सिक्स मीटर। तो हमारा आ गया वाई कोऑर्डिनेट आ गया हमारा थर्टी सिक्स मीटर। फिर कह रहा है कि what is speed of particle at this time. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये, थोड़ा लेंदी तो है लेकिन अच्छा क्वेश्चन है। आपको कुछ नहीं करना है, think along X axis, think along Y axis और वेक्टर सम करना है यदि बाद में कुछ ऐसा हो तो। अच्छा, velocity along X axis, V X हमारा क्या है बच्चों, U X plus A X T. तो you x कितना था हमारा, you x है फाइव प्लस ए एक्स कितना है थ्री और टी कितना निकला है सिक्स, तो अठारह पाँच twenty three metre per second V X. और वी वाई हमारा क्या है बच्चों, वी वाई हमारा क्या होता है, U Y plus A Y T. तो यू वाई तो है ही नहीं, तो सिर्फ ए वाई टी है, और ए वाई हमारा क्या है बच्चों टू, तो ये वी वाई हमारा हो जाएगा ए वाई टी, और ए वाई का वैल्यू कितना है टू इंटू टी का वैल्यू कितना है सिक्स, तो कितना हो जाएगा ये ट्वेल्व मीटर पर सेकेंड। तो वेलोसिटी हमारा क्या होता है, we equals to हमारा क्या होता है बच्चों, V X I plus V Y J. V X कितना हमारा twenty three I plus V Y कितना है ट्वेल्व जे। तो वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड कहेगा तो क्या हो जाएगा, under root coefficient of I का square plus coefficient of J का स्क्वायर। इसे सॉल्व करो आपका आ जाएगा ट्वेंटी सिक्स मीटर पर सेकेंड। बहुत बढ़िया क्वेश्चन था ये।
देखो नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छा है। गैलीलियो एक साइंटिस्ट रहे हैं जिन्हों, जिनका मैकेनिक्स में बहुत बड़ा रोल है। लॉ ऑफ इनर्शिया हो गया, फिर मोशन में भी उन्होंने रोल दिया था और एस्ट्रोफिजिक्स के फादर इनको बोला जाता है। तो उन्होंने दो न्यू साइंस का डेवलप किया, started that for elevations which exceeds और fall short 45 degree by equal amount range are equal. बहुत बढ़िया क्वेश्चन है ये। तो रेंज का फॉर्मूला हमारा क्या होता है बच्चों, U square sine two theta by G, U square sine two theta by G, या इसी को हम लोग कहते हैं U two U square sine theta cos theta by G. तो यदि आप प्रोजेक्शन एंगल थीटा यहाँ पे 45 डिग्री से ज़्यादा है तो मैंने मान लिया 45 प्लस अल्फ़ा, या 45 डिग्री से कम है तो 45 माइनस अल्फ़ा। तो टू थीटा क्या हो जाएगा यहाँ पे, इसीलिए टू थीटा हमारा यहाँ पे कितना हो जाएगा 45 degree plus alpha into two, और ये कितना हो जाएगा देख लेता हूँ, इसको सॉल्व कर लेता हूँ, तो कितना हो जाएगा 45 इंटू टू कितना 90 डिग्री प्लस टू अल्फ़ा। और दूसरा एंगल मैंने मान लिया जो फॉल शॉर्ट ऑफ 45 डिग्री, तो 45 माइनस अल्फ़ा, इसीलिए टू अल्फ़ा क्या हो जाएगा यहाँ पे, सॉरी टू थीटा क्या हो जाएगा, two theta two into forty five minus alpha, ये कितना हो जाएगा फोर्टी फाइव टू जा नाइन्टी माइनस टू अल्फ़ा। तो अब यहाँ पे रेंज, तो एक एंगल थीटा वन मान लिया, दूसरा एंगल थीटा टू, तो रेंज आर वन हमारा क्या हो जाएगा U square sine two theta one by G, तो U square sine two theta one हमारा क्या है ninety degree plus two alpha, sine ninety plus theta क्या होता है कॉस थीटा, ये कितना आ जाएगा U square cos two alpha by G. और are to हमारा क्या हो जाएगा, are to, are to क्या हो जाएगा U square sine two theta two by G, तो U square sine two theta two कितना है बच्चों ninety degree minus two alpha by G, तो U square sine ninety minus two alpha क्या होगा cos alpha, sorry cos two alpha by G. यहाँ पे देखा जा रहा है कि आर वन और are to बराबर है, इसका मतलब यदि किसी ऑब्जेक्ट को आप 45 डिग्री से कुछ एंगल ज़्यादा या उतने ही कुछ एंगल कम फेंकोगे तो रेंज जो हमारा है उसमें ज़्यादा कोई फ़र्क नहीं करता है, और एग्जैक्ट 45 डिग्री पे फेंकोगे तो रेंज हमारा मैक्सिमम होता है। ये बात आपने समझ लिया। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों हमारा, एक हाइकर है वो एज ऑफ क्लिफ पे है, मैंने मान लिया ये हमारा एक छत है हमारा इस तरीके से। एज ऑफ क्लिफ से एक ऑब्जेक्ट को ये फेंक रहा है कितने स्पीड से, 15 मीटर पर सेकेंड से। और ये कितना मीटर हाइट है, ये है हमारा 490 मीटर। तो कह रहा है ये ऐसे फेंका जा रहा है, एयर रेसिस्टेंस नेग्लेक्ट मान लिया गया है, ये ऐसे गिरेगा नीचे। तो कह रहा है यहाँ पे time taken by stone to reach the ground, तो time taken by stone to reach the ground, तो स्टोन नीचे आते वक्त कौन सा कोऑर्डिनेट ट्रेवल करेगा, अलॉन्ग वाई एक्सिस। तो वाई हमारा क्या होता है बच्चों, U Y T plus A Y T square by two. यहाँ भी आप think along X axis and think along Y axis करो तो think along X axis, think along Y axis. तो हॉरिजॉन्टली फेंके हो, initial velocity along X axis कितना आ जाएगा, 15 मीटर पर सेकेंड। अलॉन्ग एक्स एक्सिस कोई एक्सेलरेशन नहीं है, zero. Think along Y axis, initial velocity along Y axis कितना है, जीरो, और एक्सेलरेशन अलॉन्ग वाई एक्सिस क्या है, नीचे लग रहा है जी, तो जी। तो y equals to U Y T plus A Y T square by two, तो यू वाई तो जीरो है तो ये तो जीरो हो जाएगा, तो सिर्फ A Y T square by two. A Y कितना हमारा जी, जी लग रहा है नीचे तो minus G T square by two, और वाई हमारा क्या है फोर नाइन्टी नीचे, तो minus four ninety equals to minus G का वैल्यू नाइन पॉइंट लो, minus nine point eight T square by two, minus से माइनस गया, अब क्रॉस मल्टीप्लाई करो तो T square equals to four ninety into two by nine point eight कितना हो जाएगा, nine eighty by nine point eight, कितना से कट गया ये हंड्रेड, तो टी हमारा क्या हो जाएगा अंडर टू हंड्रेड, मतलब क्या टेन सेकेंड। तो ये जो आपका बॉल जो है वो नीचे कितने देर में टकराएगा ग्राउंड के साथ, टेन सेकेंड में। तो कह रहा है कि टेन सेकेंड में टकराने वक्त इसका वेलोसिटी बताओ। तो एक चीज़ देखो यहाँ पे velocity along X axis fifteen metre per second है, ये चेंज नहीं करेगा क्योंकि एक्सेलरेशन अलॉन्ग एक्स एक्सिस है नहीं। Initial velocity along Y axis क्या है जीरो, और ए वाई हमारा क्या है माइनस जी, तो वी वाई इक्वल्स टू हमारा क्या हो जाएगा U Y plus A Y T, तो यू वाई तो जीरो है और वी वाई हमारा, वी वाई नीचे जाए जैसे कोई पर्टिकुलर टाइम में, तो यहाँ पे we x है और नीचे वी वाई है, तो वी वाई तो नीचे है, तो minus V Y equals to U Y तो जीरो है, ए वाई क्या है माइनस जी इंटू टी, कितना देर में टकराया है ये दस सेकेंड में, तो टेन लिख दो, माइनस जी का value nine point eight into ten, तो कितना आ जाएगा माइनस नाइन्टी एट, ये माइनस है ये माइनस गया, अब मुझे बताओ वेलोसिटी अलोंग एक्स एक्सिस जो है हमारा वो तो 15 मीटर पर सेकेंड है, डायरेक्शन आई, और वेलोसिटी अलोंग वाई एक्सिस कितना निकाले हो अभी के अभी, velocity along Y Y axis कितना है, plus nine point ninety eight, ये कितना आ जाएगा प्लस नाइन्टी एट, डायरेक्शन नीचे माइनस जे, इसीलिए वेलोसिटी हमारा क्या हो जाएगा V X I plus V Y J, V X कितना है फिफ्टीन आई और वी वाई जे कितना है minus nineteen J, minus ninety eight J, ये वेलोसिटी आ गया। तो मैग्नीट्यूड ऑफ वेलोसिटी कह रहा है कितने वेलोसिटी से टकराएगा, तो क्या हो जाएगा अंडर रूट फिफ्टीन का square plus minus ninety eight का स्क्वायर। सॉल्व करोगे तो 99 मीटर पर सेकंड की रफ्तार से ये ग्राउंड से टकराएगा। तो इसमें भी जो भी टू डायमेंशनल मोशन है, थिंक अलोंग एक्स एक्सिस और think along Y axis separately separately सोचोगे, जो वैल्यू दिया रहेगा फाइंड कर लोगे। वेक्टर सम यदि रिजल्टेंट वेलोसिटी कहेगा तो वेक्टर सम करना है, फिर बाद में मैग्नीट्यूड निकालना है तो मैग्नीट्यूड निकाल दो। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, a cricket ball is thrown at a speed of 28 metre per second in direction 30 above the horizontal. 30 degree है ये, थोड़ा मिस्टेक हुआ है यहाँ पे। तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से किसी ऑब्जेक्ट को कितने स्पीड से फेंका जा रहा है, 28 मीटर पर सेकंड से कितना एंगल बनाते हुए, 30 डिग्री बनाते हुए। तो कह रहा है कि मैक्सिमम हाइट, तो एच मैक्स हमारा क्या होता है बच्चों, एच मैक्स हमारा होता है U square sine square theta by two G. तो यू कितना है 28 का स्क्वायर, यहाँ पे साइन स्क्वायर थीटा है तो साइन स्क्वायर एंगल कितना है 30 डिग्री बाय टू जी, तो कितना हो जाएगा 28 का स्क्वायर इंटू साइन थर्टी कितना होता है वन बाई टू इसका square by two into G का वैल्यू क्या लोगे कैलकुलेशन इजी करने के लिए आप 9.8 ही रख दो, 9.8। तो सॉल्व करोगे आप यहाँ पे आपका जो वैल्यू आ जाएगा एच मैक्स आ जाएगा 10 मीटर। फिर बी पार्ट में क्या कह रहा है कि time of flight same level पे वापस आएगा, मतलब क्या जैसे गया और वापस यहीं पे सेम लेवल पे आ गया। तो बी पार्ट में कह रहा है कि टाइम ऑफ फ्लाइट, तो टाइम ऑफ फ्लाइट हमारा क्या आता है two U sine theta by G, two into U कितना है twenty eight into sine thirty कितना होता है वन बाई टू और जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट। तो सॉल्व करो इसको तो टाइम ऑफ फ्लाइट आपका आ जाएगा टू पॉइंट नाइन सेकेंड। और सी पार्ट है हॉरिजॉन्टल रेंज, तो distance from the thrower to point where the ball returns to same level, जहाँ से फेंके हो और उसी लेवल पे आने में जो डिस्टेंस ट्रेवल होगा वही रेंज हमारा होगा। तो रेंज हमारा क्या होता है U square sine two theta by G या two U square sine theta cos theta by G, two और यू कितना है हमारा ट्वेंटी एट का square sine thirty one by two cos thirty root three by two और जी का वैल्यू नाइन पॉइंट एट। इसे सॉल्व करोगे तो सिक्सटी नाइन मीटर आपका आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है हमारा, वो एक सर्कुलर ग्रूव में एक इंसेक्ट ट्रैप हो गया। एक इंसेक्ट जो है सर्कुलर ग्रूव के अंदर ट्रैप हो गया। तो ये हमारा सर्कुलर ग्रूव है, ये हमारा ग्रूव है, G R W O V groove है। इसमें एक इंसेक्ट ट्रैप हो गया और इस सर्कुलर ग्रूव का जो रेडियस है हमारा वो 12 सेंटीमीटर है। तो कह रहा है यहाँ पे कि ये जो इंसेक्ट है वो सेवन रिवॉल्यूशन ले रहा है हंड्रेड सेकेंड में। तो सेवन रिवॉल्यूशन हंड्रेड सेकेंड में ले रहा है। तो यहाँ पर एंगुलर वेलोसिटी कितना हमारा होता है, एंगुलर वेलोसिटी हमारा क्या हो जाएगा, या linear velocity v equals to two pi r by T. तो two pi r by T और साथ में नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन एन भी डालना है, two pi r n by T. तो यहाँ पे टू और पाई का वैल्यू कितना रखूँ मैं, twenty two by seven. Radius कितना है हमारा, रेडियस हमारा है ट्वेल्व सेंटीमीटर, तो twelve into ten to the power minus two centimetre. और नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन कितना, सेवन, कितने टाइम में, हंड्रेड में। तो आप इसको सॉल्व करोगे तो वेलोसिटी आ जाएगा आपका five point three into ten to the power minus two metre per second, मतलब क्या, five point three centimetre per second. फिर कह रहा है कि आपका तो, आपका तो एंगुलर स्पीड आ गया, सॉरी लीनियर स्पीड आ गया। ओमेगा हमारा क्या होता है, ओमेगा हमारा क्या होता है, two pi n by T, two pi into number of revolution by total time. तो टू पाई का value twenty two by seven और नंबर ऑफ रिवॉल्यूशन कितना है सेवन बाई टी कितना, कितने सेकंड में लिया है, हंड्रेड सेकंड में, सेवन से सेवन कट गया तो फोर्टी फोर बाई हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा ये zero point four four radian per second. तो एंगुलर वेलोसिटी आ गया, लीनियर वेलोसिटी आ गया, ये लीनियर स्पीड, ये एंगुलर स्पीड, और एक्सेलरेशन पूछ रहा है तो एक्सेलरेशन ए हमारा किसके इक्वल होता है, ओमेगा स्क्वायर आर के इक्वल या वी स्क्वायर बाय आर. तो आपको पता ही है, ओमेगा भी पता है, वी भी पता है, कैसे भी करके आप सॉल्व कर सकते हो। तो ओमेगा कितना है, जीरो पॉइंट फोर फोर का स्क्वायर इंटू आर कितना है, twelve centimetre minus two metre में। इसको सॉल्व कर दोगे तो आपका आ जाएगा two point three into ten to the power minus two metre per second square या two point three centimetre per second square. ये हमारा था सॉल्ड example का सारा क्वेश्चन।